सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं VSDC free video editor का tutorial आपके लिए लेके आऊंगा, तो मैं वो लेके आ चुका हूं। अगर आपको ये video editor डाउनलोड करना है तो आई बटन में वीडियो है, आप वहां से जाके देख सकते हैं कि कैसे इसे डाउनलोड करते हैं। ये बिल्कुल ही फ्री है, विदाउट watermark हम इससे वीडियोस इंपोर्ट कर सकते हैं एडिट करके, और बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसमें जो कि आपको एक प्रीमियम वर्जन के video editor में देखने को मिलेंगे। पर ये फ्री है, पर बहुत सारे ऑप्शंस होने के कारण कई लोग समझ नहीं पाते कि इस ऑप्शन का क्या रोल है। तो खुलते ही आपके सामने पहले ये स्क्रीन आएगी कि आपको अपग्रेड करना है या नहीं, प्रो वर्जन लेना है या नहीं, तो आप सिंपली क्रॉस कर दीजिए। प्रो वर्जन भी आता है पर नहीं लेने की जरूरत, आप बिना वर्जन के भी बस ये सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। अब इस ऐप में, मतलब इस सॉफ्टवेयर में आपको बहुत सारी चीज़ें फ्री में मिलती है, जैसे स्क्रीन रिकॉर्डर मिल जाता है, कंटेंट मिल जाता है, स्लाइड शो क्रिएशन मिल जाती है आपको, बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। मैं ब्लैंक प्रोजेक्ट चूज़ कर रहा हूँ फ्रेंड्स, और इसे मैं फिनिश पे क्लिक कर दूंगा। बाकी सारा जो है वो पहले से फिल होता है। अगर आप इसमें कोई बदलाव करना चाहते हैं हाइट में, फ्रेम रेट वगैरह वगैरह, तो आप कर सकते हैं। तो मैं फिनिश पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ सबसे बड़ी बात आती है इंपोर्ट प्रोजेक्ट्स की। तो कई लोगों को इंपोर्ट ही नहीं करना आता, दिखता ही नहीं है बटन का है। तो यहाँ देख लीजिए, छोटा सा बटन है ऐड इमेज का, ऐड साउंड का और ऐड वीडियो का। तो वीडियो आप ऐड कर लीजिए, जैसे कि मैं वीडियो अभी वीडियो ऐड पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से मैं एक वीडियो ले लेता हूँ। जैसे ये सब्सक्रिप्शन इंट्रो है, सब्सक्राइब इंट्रो, वो मैं ले लेता हूँ। तो यहाँ देख लीजिए आपके सामने एक और स्क्रीन आएगी कि कहाँ रखना चाहेंगे उसे, ये सब वे सब वो जब लिखा होगा, इतनी सारी चीज़ें कंफ्यूजिंग नहीं है, आपको सिंपल जैसा हो वैसे ही ओके पे क्लिक कर देना है, कंफ्यूज नहीं होना जरा सा भी। और देख लीजिए आ चुकी है हमारी वीडियो। यहाँ से आप क्वालिटी सेलेक्ट कर लीजिए, एच डी क्वालिटी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बाकी जो भी आपको करना है वैसे, या वीडियो की ओरिजिनल क्वालिटी भी आप सेट कर सकते हैं। वीडियो का प्रीव्यू आप यहाँ से देख सकते हैं, दिखेगा, देख लीजिए आपको दिख रहा है। और आप यहाँ से टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं, जैसे टेक्स्ट होता है यहाँ पे देख लीजिए मैंने ऐड करा टेक्स्ट, काउंटर भी लगा सकते हैं आप यहाँ पे। सिंपल जो भी है वैसे ही आपको ओके पे क्लिक कर देना है और देख लीजिए टेक्स्ट बार ओपन कर लेना है। इसमें आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि टेक्स्ट लिखते समय बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं तो वो वाला टेक्स्ट अपीयर हो जाता है। देख लीजिए इतने सारे ऑप्शंस, आप साइज इंक्रीज कर सकते हैं, कलर चूज कर सकते हैं, ब्रश लगा सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। जो भी आप इफेक्ट ओपन करेंगे उसके ऊपर आपको उसी से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप रीडू भी कर सकते हैं जो भी आपको करना हो एडिटिंग में। सब टाइटल्स भी दे सकते हैं आप यहाँ से, टूल टिप भी ऐड कर सकते हैं जैसे वो होता है, और यहाँ एनिमेशन भी आप दे सकते हैं। एनिमेशन पे देख लीजिए यहाँ पे भी आप दे सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं, अकेले ही लेयर्स हैं, मल्टी लेयर्स है, बहुत ही बढ़िया है और बहुत सारी चीज़ें आप इसमें इनेबल कर सकते हैं। पर फ्रेंड्स इसमें एक चीज़ का ऑप्शन नहीं होता जो कि है क्रोमा शीट इनेबल। जैसे क्रोमा की इनेबल करते हैं हम फिल्मोरा में, वैसे आप इसमें नहीं कर सकते, उसके लिए आपको प्रो वर्जन लेना पड़ेगा। यहाँ से आप बहुत सारी effect, cutting, splitting, video effects आप चूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए मैं क्लिक करता हूँ, इतने सारे हैं, पहले से बने बनाए हैं, आप कुछ भी चूज़ कर लीजिए, जो भी आपको करना है आपको दिख जाएगा। देख लीजिए हर एक में अलग अलग हैं, देख लीजिए एनिमेशन लगा सकते हैं, वाटर, बहुत सारी चीज़ें आप ऑडियो एडिटिंग भी आप इससे कर सकते हैं जो भी आप करना चाहें। पर ऑडियो मैंने इंपोर्ट नहीं कर रखा इसलिए सारे ऑप्शंस ब्लैंक आ रहे हैं, वरना ये हो जाएगा बिल्कुल सेम।
अब देख लीजिए आपके सामने फिर यहाँ इंपोर्ट करने के बाद आप एडिट कीजिए जो भी आपको करना है, इमेज कट क्रॉप जो भी है, मल्टी लेयर्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है जो कि बहुत ही अच्छा है। साउंड आप कर सकते हैं, क्वालिटी आप देख सकते हैं, ऑडियो की बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। ये ऊपर के बटन का ज़्यादा रोल नहीं होता फ्रेंड्स, इसमें अगर आपको सिंपल एडिटिंग करनी है तो ज़्यादा इसका रोल नहीं होगा। तो यहाँ देख लीजिए, अब हम चलते हैं यहाँ पे ऊपर वाले पे। तो प्रोजेक्ट्स में आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इंपोर्ट करने के, सेव करने के, एक्सपोर्ट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन सिर्फ यहाँ प्रोजेक्ट ही एक्सपोर्ट होगा, इस बात का आप ख्याल रख लीजिए। सिर्फ फाइल एक्सपोर्ट होगी, पूरी वीडियो एक्सपोर्ट नहीं होगी। अब सीन्स पे जाके आप देख सकते हैं, न्यू सीन यहाँ देख लीजिए, सीन्स इसे कहते हैं। मल्टी लेयर्स, एक एक लेयर को आप एक तरह से सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूँ, एक एक लेयर्स को यहाँ पे सीन कहा जाता है, देख लीजिए एक सीन। अब यहाँ एडिट पे जाते हैं, एडिट पे देख लीजिए आपको वहीं कट, कॉपी, पेस्ट वगैरह जो भी आपने सेलेक्ट कर रखी होगी वीडियो या टेक्स्ट, जो भी एनिमेशन आपने सेलेक्ट कर रखा होगा उसके सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अंडू भी कर सकते हैं आप यहाँ से और रीडू भी कर सकते हैं, बहुत सारे हैं। अब यहाँ व्यू पे चलते हैं। व्यू आप डिफरेंट डिफरेंट जगह पे आप अपनी वो लगा के पेपर ट्यूब लेआउट्स, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ से इफेक्ट्स वगैरह देख सकते हैं, जो भी आपको जैसे ही व्यू करना है, व्यू का ऑप्शन पे सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अब एडिटर में जैसा कि मैंने बताया, ऑब्जेक्ट्स आप ऐड कर सकते हैं, स्लाइड्स को क्रिएट कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, 90 डिग्री रोटेट कर सकते हैं, इफेक्ट्स लगा सकते हैं, फिल्टर्स लगा सकते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। अब टूल्स में चलते हैं। टूल्स में आपको वही जो मैंने शुरू में बताया था, voice recorder, disc burner, YouTube uploader, video capture, screen capture, video converter, video stabilization, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं। बहुत ही बढ़िया है ये भी। और एक्टिवेशन पे आपको सिंपल एक्टिवेशन मिल जाता है। अब हम एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट करके बताएंगे। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको टू ए वी आई ये सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप यूट्यूब के लिए कर रहे हैं तो ये सेलेक्ट करना है, बाकी आप देख लीजिए कौन सा आपके लिए है। अब यहाँ पे भी आपको पीसी सेलेक्ट कर रहे हैं ना, क्योंकि ये लैपटॉप के लिए है, आप वेब से कर रहे हैं, फ़ोन से कर रहे हैं, एंड्रॉइड से कर रहे हैं, या जो भी आपको करना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं अभी लैपटॉप से कर रहा हूँ तो यहाँ मैं पीसी सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ क्लिक करने के बाद आपसे फिर पूछेगा कि आपको अपना वर्जन जो है अपग्रेड करना है, मतलब प्रो वर्जन लेना है, बाय करना है, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, यानी कि नहीं करना, हमें सिंपल यहीं एक्सपोर्ट करना है। तो देख लीजिए ये एक्सपोर्ट हो रहा है धीरे धीरे। जब पूरा हो जाएगा तो फाइल मैनेजर में मैं जाऊँगा और देखूंगा कि ये हुआ है या नहीं। अच्छी तरह से देखते हैं हम कि पूरा ये क्लिक हुआ है, जो भी एनिमेशन है, कन्वर्जन वाज कंप्लीटेड। अब देखते हैं हम फाइल मैनेजर में जाके कि ये आया है या नहीं। हम सिंपली चले जाते हैं अपने वीडियोस में और चेक करते हैं कि इस पे watermark लगा हुआ आया है या नहीं। तो देख लीजिए प्रोजेक्ट वन नाम था, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। देख लीजिए प्रोजेक्ट वन को मैंने ओपन कर लिया है। सिंपल मैं वीडियो प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। साउंड मैंने कट कर दिया है, साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। तो देख लीजिए इसको हम देख लेते हैं कि watermark कहीं भी कुछ प्रॉब्लम है या क्वालिटी में प्रॉब्लम है, वो हम देख लेते हैं यहाँ से इस video editor में।
फ्रेंड्स देख लीजिए आप, जैसा कि आपने देखा कहीं भी कोई भी watermark नहीं लगा हुआ, तो ये बिल्कुल ही फ्री है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ट्यूटोरियल्स आप समझ गए होंगे। इस video editor का एक और चीज़ मैं बता दूं, इस ये video editor किसी का tutorial से आप नहीं सीख सकते। जब आप खुद ट्राई करेंगे इसको, खुद अच्छे से एक एक ऑप्शन को सिलेक्ट करके देखेंगे क्या क्या रोल है, किसका क्या क्या काम है, वो सारी चीज़ें देखेंगे, तब आपको पता चलते जाएगा धीरे धीरे और आपकी एडिटिंग सुधरती जाएगी। फ्री है इसलिए थोड़ा ईजी नहीं है, थोड़ा डिफिकल्ट है। फ्री video editor इजी कहीं पैसे लेते हैं, मतलब प्रो video editor इजी हो जाता है आपके लिए बहुत सारा। जैसे, जैसे फिल्मोरा में आपको स्टोर मिल जाता है पहले से बने बनाए इफेक्ट्स, लेकिन इसमें आपको वो नहीं मिलता, यानी कि इसमें मेहनत तो करनी पड़ेगी, फ्री है तो मेहनत करनी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो यार अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।